यह रेसिपी देखने में जितनी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है उतनी ही एकदम हटकर है और यूनिक है। आज हम पिस्ते से बनी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। इस रेसिपी से आप muffin, cup cake, loaf cake, tea time cake, कोई सा भी केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। मैं ले रही हूँ 100 ग्राम होममेड वनीला प्रीमिक्स। इस प्रीमिक्स में एक ऐसा सिक्रेट इंग्रेडिएंट है जिससे आप कमर्शियल कोई सा भी केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। प्रीमिक्स को बनाने के लिए मैदा का बहुत कम यूज किया गया है। आपके केक में मैदा जितनी ज़्यादा कम होएगी आपका केक उतना ही ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। स्पेशल इंग्रेडिएंट के साथ होममेड प्रीमिक्स कैसे बनाया जाता है इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। मैं ले रही हूँ फ्रिज का रखा हुआ ठंडा ठंडा 25 ग्राम अनसोल्टेड पिस्ता। पाउडर बनाते समय पिस्ते का ऑयल सेपरेट ना हो इसलिए मैं इस प्रीमिक्स में से एक चम्मच प्रीमिक्स पिस्ते में डाल रही हूँ। मिक्सी में घुमाकर मैं इसका पाउडर बनाकर तैयार करूँगी। पिस्ते के पाउडर को डालना है बाउल में। मैं इसमें डाल रही हूँ एक और आधा बड़ा चम्मच मिल्क पाउडर। इसको स्किप करके आप मिल्क मेड या फिर खोया ले सकते हैं। मैं इसमें डाल रही हूँ आधी चुटकी नमक। मैं ले रही हूँ एक चौथाई कप और एक बड़ा चम्मच दूध। इन सबको मिक्स करते हुए हाई स्पीड पर मैं इसे दो मिनट के लिए बीट करूँगी। होममेड प्रीमिक्स का रिजल्ट इतना अच्छा है कि इसके आगे प्रिस्टिन पिल्सबरी जैसे प्रीमिक्स भी फेल है। होममेड प्रीमिक्स से बने केक में कोई चिपचिपाहट नहीं रहती है, जबकि मार्केट में जितने भी केक प्रीमिक्स आते हैं केक बनाने के बाद उसमें चिपचिपाहट हो जाती है, क्योंकि उसमें जैंथम गम पाउडर होता है जो केक को चिपचिपा कर देता है। दो मिनट बीट करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ फ्लेवरलेस एक और आधा बड़ा चम्मच ऑयल। इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ एक और आधा बड़ा चम्मच मेल्ट अमूल बटर। बटर को आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन बटर से केक में अच्छा टेस्ट बनकर आता है। मैं इसमें डाल रही हूँ रोज़ एसेंस। रोज़ एसेंस बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। एसेंस को स्पून में करके इसकी दो से तीन ड्रॉप डालनी है। इसकी जगह आप कुकिंग में यूज होने वाला एक छोटी चम्मच गुलाब जल ले सकते हैं। इसको मिक्स करते हुए मैं इसे एक मिनट के लिए हाई स्पीड पर बीट करूँगी। बीट करने के बाद आप इसकी स्मूथनेस और कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। जो कलर इस बैटर में बनकर आया उस कलर के साथ भी आप केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आपको अपने केक में मार्केट जैसा कलर देना है तो इसमें कलर डालना है। आपको दिखाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ green gel colour. Green gel colour की एक ड्रॉप डाल रही हूँ। पिस्ता कलर बनाने के लिए आपको लेना है येलो कलर। येलो कलर की दो से तीन ड्रॉप डालनी है। कलर को मैं करूँगी बैटर के साथ मिक्स। कलर ऑप्शनल में आप इसको स्किप कर सकते हैं। यह देखिए 100 ग्राम प्रीमिक्स से हमारा केक बैटर बनकर तैयार हो गया है।
इस बैटर से आप muffin, cup cake, loaf cake, tea time cake या फिर और कोई सा भी केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। लोफ या टी टाइम केक बनाने के लिए आप पेपर मोल्ड ले सकते हैं। यह हमारा सेवन बाई थ्री इंच का मोल्ड है। इस मोल्ड में आप 100 से 150 ग्राम प्रीमिक्स का लोफ या टी टाइम केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। आप इस रेसिपी से और कोई दूसरी शेप का भी केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। उसके लिए आपको 6 से 7 इंच का टीन मोल्ड लेना है। मैं इस रेसिपी से मफ़िन और छोटे साइज़ का लोफ केक बनाकर तैयार करूँगी। छोटे साइज़ का लोफ या टी टाइम केक बनाने के लिए मैं ले रही हूँ पेपर मोल्ड। यहाँ पर मैंने सिक्स बाई टू इंच का मोल्ड लिया है। आप इसमें एक बार केक बनाने के बाद दोबारा से केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। इस पेपर मोल्ड को दोबारा से यूज करने के लिए इसके अंदर लगाना है बेकिंग पेपर। बेकिंग पेपर इस तरीके से लगाना है कि ये चारों तरफ से कवर हो जाए। आपको अपने पेपर मोल्ड या टीन मोल्ड को इस तरीके से बेकिंग पेपर से कवर करना है। मफ़िन बनाने के लिए मैं ले रही हूँ दो पेपर लाइनर। यहाँ पर मैं इस बैटर से दो मफ़िन बनाकर तैयार करूँगी। पेपर लाइनर को मैंने रखा है कप केक ट्रे में। बैटर को मैं करूँगी आइसिंग बैग में फिल। बैटर को आइसिंग बैग में फिल करने के बाद मैं पेपर लाइनर में आधे से थोड़ा सा ज़्यादा बैटर डाल रही हूँ। 100 ग्राम प्रीमिक्स से आपके 6 से 7 मफ़िन बनकर तैयार होते हैं। बचे हुए बैटर को मैं डाल रही हूँ दूसरे वाले पेपर मोल्ड में। मोल्ड में बैटर डालने से पहले आपको अपने ओटीजी को 170 डिग्री पर ऊपर की ग्रिल बंद, नीचे की ग्रिल ऑन करते हुए 5 से 10 मिनट के लिए प्रीहीट होने के लिए रखना है। बैटर डालने के बाद 2 से 3 बार टैप करना है। इसकी टॉप गार्निशिंग करने के लिए मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ पिस्ता फ्लेक्स। सभी बेकरी शॉप पर प्रीमिक्स से ही केक बनाकर तैयार किए जाते हैं, वही टेस्ट आपको हमारी इस रेसिपी में देखने को मिलेगा। मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ गुलाब की सूखी पंखुड़ी। गुलाब की पंखुड़ी ऑप्शनल में है, आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसकी गार्निशिंग करने के लिए मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ आलमंड फ्लेक्स। गार्निशिंग आप कैसे भी कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। हमारी इस रेसिपी से केक खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। ये देखिए, हमने मफ़िन और केक दोनों की सुंदर सी गार्निशिंग कर दी है। अब मैं इन्हें बेक करने के लिए रखूँगी। मफ़िन को बेक करने में आपको 15 से 20 मिनट का समय लगेगा। इसके साथ हम छोटा लोफ केक बनाकर तैयार कर रहे हैं। इसे बेक करने में 20 से 25 मिनट का समय लगेगा। बड़े साइज के ओटीजी में मैं इसे 170 डिग्री पर ऊपर की ग्रिल बंद, नीचे की ग्रिल ऑन करते हुए इसको बेक करूँगी। छोटे साइज के ओटीजी में 160 डिग्री का टेम्परेचर रखना है। अगर आप पूरी रेसिपी के साथ एक बड़ा लोफ केक बनाकर तैयार कर रहे हैं तो उसे बेक करने में आपको 30 से 35 मिनट का समय लगेगा। जैसे जैसे आपका केक बैटर मोल्ड में ज़्यादा होगा तो उसे बेक करने में समय ज़्यादा लगता है। मफ़िन हमारे बहुत जल्दी बेक हो जाएंगे, इसलिए मैं इनको 15 से 20 मिनट के बीच में ही ओटीजी में से बाहर निकाल लूँगी। दूसरा केक बेक होने में कितना टाइम लेगा यह मैं आपको बाद में बताऊंगी बेक हो जाने के बाद।
ओटीजी के साइज़ और हीट के हिसाब से बेकिंग टाइम कम ज़्यादा हो सकता है। कलर चेंज हो जाने के बाद आपको अपने मफ़िन या फिर केक को ओटीजी में से बाहर निकालना है। हमारा ओटीजी प्रीहीट हो चुका है। अब मैं इनको बेक करने के लिए रखूँगी। आप हमारे केक और मफ़िन की बेकिंग देख सकते हैं कितनी ज़्यादा फुलावट आई है। ये देखिए पंद्रह से बीस मिनट में हमारे मफ़िन बेक हो चुके हैं। मैंने इनको ओटीजी में से बाहर निकाल दिया है। दूसरे केक को मैंने पाँच मिनट के लिए और रखा है। ये देखिए बीस से पच्चीस मिनट में हमारा दूसरा केक बेक हो चुका है। पाँच मिनट के बाद मैं इस केक को मोल्ड में से बाहर निकालूंगी। आप हमारे केक का कलर देख सकते हैं बेक होने के बाद कितना अच्छा बनकर आया है। जैसा आपको मार्केट में देखने को मिलता है वैसा ही कलर है। पाँच मिनट के बाद मैं केक को मोल्ड में से बाहर निकाल रही हूँ। आप इस मोल्ड को दोबारा से केक बनाने में यूज कर सकते हैं। अब मैं मफ़िन और केक दोनों को पूरी तरीके से ठंडा होने के लिए रखूँगी। फ्रिज में रखने के बाद आपका केक हार्ड ना हो, इसलिए आपको अपने गरम-गरम केक के ऊपर कपड़ा ढकना है। ऐसा करने से आपके केक के अंदर मॉइस्चर बना रहेगा। मफ़िन और केक पूरी तरीके से ठंडे हो चुके हैं। मैं आपको इसकी सॉफ्टनेस दिखाती हूँ। मफ़िन को नीचे दबाने के बाद फूल कर वापस ऊपर आ गया है। इसी तरीके से आप केक की भी सॉफ्टनेस देख सकते हैं। केक आपका जितना ज़्यादा सॉफ्ट रहेगा खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी रहेगा। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। होममेड प्रीमिक्स से आप मार्केट जैसे मफ़िन केक बनाकर तैयार कर सकते हैं। लोफ केक को मैं तेज़ धार वाले चाकू से कट कर रही हूँ। स्लाइस में इसकी कटिंग करनी है। केक आपका जितना ज़्यादा सॉफ्ट होगा केक स्लाइस भी उतने ही परफेक्शन के साथ बनकर आएंगे। केक आप कोई सा भी बनाए, रेसिपी एक ही होती है। रेसिपी को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्लाइस में कटिंग करने के बाद आप इसकी सॉफ्टनेस देख सकते हैं। दबाने के बाद भी केक हमारा टूट नहीं रहा है। केक खाने में तभी टेस्टी लगता है जब वह सॉफ्ट हो। अगर आपको अपने केक में मार्केट जैसा टेस्ट चाहिए तो आपको अपने केक को बनाकर तैयार करना है प्रीमिक्स से। इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा एक ही रेसिपी से एक ही फ्लेवर से आप बनाकर तैयार कर सकते हैं मफ़िन या फिर अलग अलग टाइप के केक। इसी तरीके से हम एक ही प्रीमिक्स से और भी अलग अलग टाइप के केक की रेसिपी आपके साथ शेयर करने वाले हैं। हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, फिर मिलेंगे। Bye bye.